Hi guys, welcome back to Guruji Uttarakhandi and Vedashree learning classes में आपका स्वागत है। तो गाइस आज के सेशन में हम बात कर रहे हैं NDA maths की। और गाइस अगर आप NDA maths का कोर्स परचेस करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, गूगल प्ले स्टोर से वेदाश्री लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होगा। वहां पे आपको NDA maths के डेमो लेक्चर्स दिख जाएंगे और आपको लगता है कि ये कोर्स आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इस कोर्स को इस ऐप के थ्रू परचेस भी कर सकते हैं। ठीक है, तो आज हम यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो इंटीग्रेशन टॉपिक है और यहाँ पे आपको एक क्वेश्चन दिख रहा होगा, the value of cos cube x, फिर e की पावर में log sin x, और ये cos cube x और e की पावर में log sin x के मल्टीप्लाई में आपस में। ठीक है, यहां मैं एक डॉट लगा देता हूं dx, यानी आपको इसका इंटीग्रेशन निकालना है और चार ऑप्शन आपके पास है, तो कौन सा आंसर इसमें सही होगा उसकी बात कर लेते हैं। तो देखो आपको करना क्या होगा, देखो यहां पे आपको ये टर्म दिख रहा है e की पावर में log sin x, right. तो ये टर्म बहुत आसान होता है। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं थोड़ा दिखने का कॉम्प्लेक्स है, बट इसका आंसर बहुत सिंपल आने वाला है। बस मैं आपको एक छोटी सी चीज यहाँ पे बताऊंगा तो आप इस तरह के क्वेश्चन बहुत आराम से यहाँ पे सॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो देखो अगर e की पावर में log है और वो e का बेस ही है, जैसे यहां पे मैंने कोई भी बेस नहीं लिखा है तो बाय डिफॉल्ट आप उसको e का बेस लेंगे, राइट। नहीं तो अगर कोई और बेस होगा तो यहां पे वो बेस मेंशन होगा, ठीक है। तो ये जो log है अगर उसमें बेस नहीं लिखा हुआ है इसका मतलब वो e का बेस है। तो e के बेस में मतलब e के पावर में अगर log e का बेस हो और यहां पे कुछ भी लिखा हो, कुछ भी, तो आप क्या लिखेंगे उसका आंसर सॉल्व करके कुछ भी। इसका मतलब यह है कि जो e की पावर में log e के बेस पे यहां पे जो चीज होगी वही यहां पे वही चीज आ जाएगी, राइट। यानी अगर e की पावर log e के बेस में यहां पे k है तो आंसर कितना आ जाएगा इसका, k आ जाएगा। बस इतना आपको ध्यान रखना है, इतना आपको समझ में आ गया तो आपकी आपके लिए चीजें बहुत आसान होगी। अब मान लो अगर यहाँ पे k है, मतलब सॉरी यहाँ पे e की पावर में टू log e के बेस पे k है, ऐसा कुछ दिख गया आपको, तो आप कहोगे सर यहां तो टू है, यहां तो कुछ और भी आ गया, तो अब क्या करें? तो भी ज्यादा परेशान होने वाली बात नहीं है, इसको भी बहुत आराम से आप सॉल्व कर सकते हो। आपको पता होगा जैसे कि आपका है यहाँ पे टू log three लिखा हुआ है, राइट। मैंने बेस यहाँ पे डिफाइन नहीं किया तो मतलब e का बेस है। आप जब इस टू को ना आप यहां से हटा सकते हो, कैसे हटा सकते हो, आप इसको ऐसा लिख सकते हो log three की पावर टू, इस टू को आप पावर में ले आ सकते हो। आपको पता होगा ये फॉर्मूला होता है log a की पावर b है तो इसको आप लिख सकते हो b log a। मैंने बेस नहीं लिखा है तो बाय डिफॉल्ट आप बेस क्या लोगे, e का बेस लोगे। तो log a की पावर b को आप लिख सकते हो b log a।
लॉग, फिर उसके बाद a की पावर b है तो इसको आप लिख सकते हो b log a। वही काम मैंने यहां किया है, लॉग थ्री का स्क्वायर है तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, टू लॉग थ्री। तो देखो अब यहां पे अगर आपको टू देखने को मिल रहा है, कुछ भी देखने को मिल रहा है, two five seven eight nine, कुछ भी नंबर हो या कोई वेरिएबल हो या कोई भी नंबर हो, तो आपको क्या करना है, इसको हटा के कहां लगा दे रहे हैं, यहां पे जो लॉग में आपका एलिमेंट है, जो लॉग में आपका नंबर है या जो भी आपकी आपका वेरिएबल है उसमें क्या लगा दो, उसकी पावर में लगा दो जो यहां पे नंबर आएगा। उसके बाद ये आंसर कितना आ जाएगा, के स्क्वायर, क्योंकि e की पावर में लॉग e के बेस पे अगर कुछ भी हो तो वही कुछ भी यहां पे आप लिख दोगे इक्वल टू में, और वही क्या होगा, आंसर होगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर ये बात आपको समझ में आ गई है तो क्वेश्चन बहुत आसान हो गया। अगर ये बात आप नहीं समझ पाए हो तो आप आपको ये क्वेश्चन नहीं समझ में आएगा। बहुत सिंपल सी बात मैंने यहाँ पे कही है, I hope आपको ये डेफिनेटली समझ में आ गई होगी। अब कुछ नहीं करना है, तो इसको आप क्या लिख दोगे, अब देखो थोड़ा सा मैं इसको हटा देता हूं यहां से। अब क्या करना है आपको, ये हो जाएगा cos cube x, और देखो e की पावर में log, और बाय डिफॉल्ट आप क्या लोगे, इसको e का बेस लोगे क्योंकि बेस डिफाइन नहीं किया हुआ है, तो e का बेस आप लेते हो, तो ये कितना आएगा, sin x आएगा। इस पूरे की वैल्यू कितनी आएगी, सिर्फ sin x आएगी, ठीक है। इंटू में sin x आ गया dx। अब क्या इसका इंटीग्रेशन निकालना टफ है? इसका इंटीग्रेशन निकालना बिल्कुल भी टफ नहीं है। अब आप क्या करोगे, cos x को t late कर लो और इस cos x को with respect to x differentiate कर लो। तो cos x का डिफरेंशिएशन sin x और t का differentiation dt over dx। तो यहां से sin x into d x is equal to minus का dt आ जाएगा। इस माइनस साइन को उधर फेंक दो तो ये माइनस का dt आ जाएगा, dx को आप आप मल्टीप्लाई में ले आए, तो इस पूरे की वैल्यू कितनी मिल गई आपको, माइनस dt। तो माइनस साइन बाहर निकाल दिया मैंने और इस पूरे को dt लिख दिया, और cos cube x है यानी cos x को मैंने t late किया है, तो ये कितना हो जाएगा, t cube. अब कुछ नहीं करना, इसको इंटीग्रेट कर दो। अभी बेसिक फॉर्मूला, जो इंटीग्रेशन का बेसिक फॉर्मूला होता है उससे इंटीग्रेट हो जाएगा। क्या है बेसिक फॉर्मूला, अगर आपका x की पावर n है, इसका आपको इंटीग्रेशन निकालना है तो आप क्या लिखते हो, x to the power n plus one और अपॉन में n plus one. वही काम हम इसके साथ करेंगे, तो कितना आ जाएगा, माइनस साइन तो बाहर है, तो ये हो जाएगा t की पावर फोर अपॉन फोर, यानी यहाँ पे n कितना है थ्री, तो थ्री प्लस वन और अपॉन में कितना आ जाएगा three plus one plus c, एक कांस्टेंट आपको ऐड करना होता है, तो माइनस का वन बाय फोर ये है, और t की जगह कितना है आपका cos x, तो cos x की पावर फोर प्लस सी। अभी आंसर मैच करा लो कौन से उसमें आ रहा है, कौन से ऑप्शन में, तो ये आपको पहले ऑप्शन में मिल गया।
माइनस का कॉस की power four x upon four plus c, और ये चीज़ और ये चीज़ दोनों एक ही है। आप या तो वन अपॉन फोर को खाली फोर को कॉस एक्स की पावर फोर के नीचे ले जाओ, राइट, या फिर आपको उसको अलग से लिख दो, बात एक ही है। और यहाँ मैंने कॉस एक्स की होल पावर फोर लिखा है और इसने उस होल पावर को ऐसे लिख दिया है, यानी कि कॉस एक्स की power four is equals to cos की पावर फोर एक्स, ये बात एक ही होती है, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपको यहाँ पे आंसर मिल चुका है। तो I hope guys आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो गाइज अगर ऐसे क्वेश्चन जो आपको प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं आपके लिए, तो आप ऐसे क्वेश्चन कमेंट सेक्शन के थ्रू हमें बता सकते हैं और मैं कोशिश करूंगा कि इस टाइप के क्वेश्चंस आपके लिए मैं और कराऊं। और गाइज अगर आपको लगता है ये कोर्स आपके लिए ये जो मैंने कोर्स आपके लिए बनाया हुआ है यहाँ पे वो आपके लिए बेनिफिशियल है, तो आपको क्या करना होगा, आपको गूगल प्ले स्टोर से वेदाश्री लर्निंग ऐप को डाउनलोड करना होगा और वहाँ पे आपको NDA maths के बहुत सारे डेमो लेक्चर्स दिख जाएंगे। और आपको लगता है कि ये कोर्स आपके लिए बेनिफिशियल है तो आप इस कोर्स को उस ऐप के थ्रू यानी वेदाश्री लर्निंग ऐप के थ्रू परचेज भी कर सकते हैं। तो गाइज मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो में इतना ही, thank you.